आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में बोल रहा है the junction between two adjacent neurons is called. दो एडजेसेंट न्यूरॉन्स के बीच में जो जंक्शन प्रेजेंट होता है उसको हम क्या बोलते हैं? अब न्यूरॉन्स में जब इम्पल्सेस ट्रैवल करते हैं, ठीक है, जब ये इम्पल्सेस ट्रैवल करेंगे तो जब ये न्यूरॉन के अंदर प्रेजेंट होंगे उस टाइम पे ये इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस के फॉर्म में होते हैं। एंड न्यूरॉन के बाद जब ये दूसरे न्यूरॉन में जाने के लिए जब ये जंक्शन में आ जाते हैं तो जंक्शन में ये केमिकल सब्सटेंसेस के फॉर्म में हो जा, बन जाते हैं, केमिकल सब्सटेंसेस के फॉर्म में बन जाएँगे। इन केमिकल सब्सटेंसेस को हम बोलते हैं न्यूरो ट्रांसमिटर्स, ठीक है, ये न्यूरो ट्रांसमिटर्स होते हैं। तो ये जो जंक्शन है इसको हम बोलते हैं साइनैप्स। जो दो एडजेसेंट न्यूरॉन्स के बीच में जो जंक्शन होगा उसको हम साइनैप्स बोलते हैं, ठीक है। ये जो नर्व जंक्शन होगा उसको हम साइनैप्स बोलते हैं। न्यूरोमस्कुलर जॉइंट नहीं होगा, सेंसरी जंक्शन नहीं होगा, ठीक है। सो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? Option C, that is synapse.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।